नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपके पास Redmi 9 Activ है या Redmi 9 है या Redmi का कोई अदर फ़ोन है, आप किस तरह से ये जो ट्रांजिशन इफेक्ट्स होता है होम स्क्रीन का, जब आप एक पेज से दूसरे पेज पे जाते हो तो किस तरह से चेंज कर सकते हो, यही बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले तो आपको कहीं भी स्क्रीन पे खाली जगह पे जाना है और ऐसे टच करके रखना है। टच करके होल्ड करके रखोगे तो ऐसा ऑप्शन आएगा। तो इसमें सेटिंग पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सबसे ऊपर ट्रांजिशन इफेक्ट्स का ऑप्शन मिलता है। ओके, अब ट्रांजिशन इफेक्ट्स को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपका पहला स्लाइड का ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट रूप से सेलेक्ट होता है। आप चाहो तो क्रॉस फेड कर सकते हो। अब क्रॉस फेड में मैं आपको दिखा देता हूँ कि एक जो जाता है ना तो वो एक दूसरे के साथ मैच करता हुआ मिलता है आपको कुछ इस टाइप से। और दूसरा ऑप्शन जो मिलता है वो मिलता है इस टाइप का कुछ, तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जब हम एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन पे जा रहे हैं तो किस टाइप का इफेक्ट देखने को मिल रहा है। इसी तरह से कुछ और भी ऑप्शंस हैं जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे है पेज का ऑप्शन। अब देखो यहाँ पे जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे ना, इसका स्टाइल आपको देखने को मिल जाएगा। ये हो गया रोटेट का, ये हो गया क्यूब का। ओके, तो ऐसे ही यहाँ पे बहुत सारे ट्रांजिशन इफेक्ट्स मिल जाते हैं। जैसे कि मैंने अभी क्यूब वाला सेलेक्ट कर रखा है तो ये मैंने सेट कर लिया है। आप सेट करके देखो, जो भी आपको अच्छा लग रहा है ना उसको आप इस्तेमाल करो। और अगर आप सिर्फ क्लासिक मोड का इस्तेमाल करते हो तो आपके लिए और भी अच्छा हो जाता है। यहाँ पे तो मेरे दो मोड हैं, यानी कि यहाँ पे ज़्यादा एप्लीकेशन स्क्रीन पे है नहीं, या ज़्यादा पेजेज होंगे तो और अच्छा लगेगा। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।